नमस्कार, आज हम मुख्यमंत्री मेधा छात्रवृत्ति योजना अर्थात CMMSS जो JHARKHAND में लागू की गई है, इसके बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। सबसे पहले ये योजना आ, क्या है? इस योजना में प्रतिवर्ष 5000 छात्र छात्राओं का चयन होगा पूरे JHARKHAND से, और ये जो चयन होगा ये प्रतियोगिता परीक्षा के आधार पर होगा और प्रत्येक जिले से अधिकतम 400 छात्र छात्राओं का चयन किया जाएगा। और ये जो चयन किए जाएंगे इनको कक्षा 9 से लेके 12 तक अर्थात 4 साल के लिए प्रत्येक वर्ष 12,000 रुपए की छात्रवृत्ति दी जाएगी। लेकिन इसके लिए कुछ शर्त भी हैं। जो चयनित होंगे उन्हें वर्ग 9, वर्ग 10 एवं 11 की जो वार्षिक परीक्षा होगी उसमें 60% अंक लाने होंगे। यदि वे 60% अंक किसी भी कक्षा में 9, 10 या 11 में नहीं लाएंगे तो उस साल से उनका ये छात्रवृत्ति बंद हो जाएगा। जो गैर आवासीय विद्यालय में नामांकन लेंगे, जैसे 8 में पास होने के बाद 9 में या 10 में या 11 में जब वो नामांकन लेते हैं, 9 से पास होके 10 में लेंगे, 10 से पास होके 11 में लेंगे, तो ये अगर नॉन रेजिडेंशियल स्कूल में नामांकन लेकर अध्ययन करते हैं तो उन्हें पूर्ण छात्रवृत्ति की राशि मिलेगी, अर्थात पूरे 12,000 रुपये मिलेंगे। लेकिन अगर वही छात्र या छात्रा किसी आवासीय विद्यालय में नामांकन लेकर पढ़ेंगे या राज्य सरकार के द्वारा जो आकांक्षा योजना चल रही है अगर उसके अंतर्गत वो अध्ययन करेंगे तो उन्हें 50% छात्री छात्रवृत्ति ही दे होगा, अर्थात 6,000 रुपये। ऐसा इसलिए है कि आवासीय और आकांक्षा में भी आ, सरकार खर्च करती है। अब हम देखते हैं कि इसके लिए आ, क्या अर्हता है, क्या क्राइटेरिया है।
तो इसके लिए जो अर्हता है वो है कि छात्र या छात्रा को राजकीय, राजकीयकृत या कस्तूरबा गांधी विद्यालय या मॉडल विद्यालय या प्रोजेक्ट वाले विद्यालय या अल्पसंख्यक या गैर सहायता प्राप्त एवं अनुदानित विद्यालयों में नामांकित एवं अध्ययनरत होना चाहिए। तो जो बच्चे राजकीय, राजकीयकृत, कस्तूरबा, मॉडल, प्रोजेक्ट, अल्पसंख्यक, गैर सहायता प्राप्त एवं अनुदानित विद्यालयों में वर्ग आठ में पढ़ रहे होंगे आ, उनका ही आ, वो वही ये परीक्षा दे सकते हैं। आ, और एक बात फिर आ, मैं स्पष्ट कर देता हूं, ये वर्ग आठ के लिए है, वर्ग आठ के छात्र छात्राओं के लिए है जो वर्ग आठ में अध्ययनरत हैं। दूसरा यह है कि कक्षा सात में न्यूनतम उनको 55 प्रतिशत अंक आना होना चाहिए। एस टी एस सी को पांच प्रतिशत की छूट दी गई है और अभिभावक की वार्षिक आय की बाध्यता नहीं है। आप देखेंगे कि CMMSS जो परीक्षा होती है, राष्ट्रीय साधन सह मेधा छात्रवृत्ति योजना, वहां डेढ़ लाख की वार्षिक आय की बाध्यता है, अधिकतम डेढ़ लाख, लेकिन यहां कोई अधिकतम सीमा आय की नहीं है। और 30 प्रतिशत सीट लड़कियों के लिए आरक्षित किया गया है, अर्थात कुल 5000 सीट हैं तो 5000 में से 1500 सीट जो होंगे वो लड़कियों के लिए आरक्षित होंगे। अब है कि परीक्षा का स्वरूप क्या होगा, किस तरह से परीक्षा ली जाएगी। तो ये परीक्षा दो खंडों में होगी और दोनों 90-90 नंबर का होगा। इसमें जो पहला खंड होगा वो मेंटल एबिलिटी टेस्ट अर्थात बौद्धिक योग्यता की जांच होगी और इसके अंतर्गत आपके जो प्रश्न आएंगे वो रीजनिंग के होंगे, इंग्लिश प्रोफिशिएंसी टेस्ट होंगे और हिंदी प्रोफिशिएंसी टेस्ट होंगे। और जो खंड दो होगा वो स्कॉलास्टिक एप्टीट्यूड टेस्ट होगा, अर्थात शैक्षिक योग्यता परीक्षा। कुल अंक इसमें भी 90 होंगे और इसमें जो विषय होंगे वो होंगे मैथ्स, साइंस और सोशल साइंस, अर्थात 30-30 नंबर के ये तीनों होंगे। और जो क्वालिफाइंग मार्क्स होगा उसके लिए प्रत्येक खंड में अलग-अलग 40% अंक लाने होंगे। एस टी एस सी को के लिए 35% ही है, लेकिन दोनों खंड मिलाकर उन्हें 60% अंक लाना होगा।
अब है कि ये आवेदन हम कैसे करें। अब ये प्रश्न उठ रहा होगा कि कैसे हम आवेदन करें। तो जैक अर्थात JHARKHAND एकेडमिक काउंसिल का जो वेबसाइट है वहां ऑनलाइन आवेदन भरा जा रहा है और इसकी अंतिम तारीख है 30 अप्रैल 2022। और जब हम ऑनलाइन आवेदन भरेंगे तो उससे पूर्व हमारे पास क्या आ, होना चाहिए, किस क्या लेकर तैयार होना होगा, तो वो है कि फोटो होना चाहिए आपका, जाति प्रमाण पत्र, आधार होना चाहिए और वर्ग 7 का परीक्षा फल भी होना चाहिए। ये कंपलसरी है, ये अपलोड करने होंगे। तो आशा है कि इस परीक्षा के बारे में आप अच्छी तरह से जान गए होंगे। आ, एक बार फिर से मैं दोहरा दूं कि ये वर्ग 8 में जो अध्ययनरत बच्चे हैं, जो वर्तमान में वर्ग 8 में पढ़ रहे हैं, उनके लिए यह छात्रवृत्ति परीक्षा है। तो देर न करें, आप जल्द से जल्द आवेदन भरें और उसकी तैयारी शुरू कर दें अभी से। धन्यवाद।